हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Gayatri veg kitchen में। आज हम बनाएंगे bhindi masala. इसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। इसे आप कभी भी बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ लेंगे ताज़े हरी भिंडी। तो यहाँ हमने आधे केजी ताज़े हरी भिंडी लिया है और इसे अच्छी तरह से पानी से धो लिया है। तो चलिए भिंडी को हम काट लेते हैं। भिंडी को हमें इस तरह से काटना है। पहले हम आगे और पीछे को कट करके निकाल लेंगे। इसके बाद हम इसका दो टुकड़ा करेंगे। छोटे भिंडी हो तो दो टुकड़ा करें और बड़े भिंडी हो तो तीन टुकड़ा करें। तो इस तरह से हम सारे भिंडी को काट लेंगे। तो चलिए एक और हम काट कर आपको दिखाते हैं। तो इस तरह से हम आगे का भाग निकाल लेंगे और पीछे का भी भाग निकाल लेंगे। और ये भिंडी बड़ा है तो इसमें हम तीन टुकड़ा करेंगे। आप अपने अनुसार इसे टुकड़ा कर सकते हैं, बड़ा या छोटा। तो इसी तरह से हम सारे भिंडी को कट कर लेंगे। यहाँ हमने सारे भिंडी को कट कर लिया है। तो चलिए इसे बनाना हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे। इसे हमने गैस पर गरम कर लिया है। इसमें डालेंगे हम सरसों ऑयल। सरसों ऑयल में ही भिंडी को हम बनाएंगे, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है तो इसमें हम सारे भिंडी को डाल देंगे और इसे हल्का ब्राउन होने तक भूनेंगे। अगर आपको सरसों ऑयल नहीं पसंद है तो आप कोई और भी ऑयल में इसे बना सकते हैं। भिंडी को हमें मीडियम फ्लेम पर ही भूनना है। एक एक मिनट में इसे हम चलाते हुए भूनेंगे। इसमें हम डालेंगे थोड़े से नमक ताकि भिंडी जल्दी से पक जाए और थोड़ी सी हल्दी, और इसे हम चला देंगे और एक एक मिनट पर इसे हम चलाएंगे, लगातार नहीं चलाना है, नहीं तो भिंडी के सारे जो बीज है ना वो बाहर निकल जाएंगे। तो देखिए भिंडी हल्का ब्राउन हो चुका है, थोड़े से और इसे हम भून लेंगे। भिंडी अच्छी तरह से भून गई है तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। थोड़े थोड़े करके हम सारे भिंडी को प्लेट में निकाल लेंगे। भिंडी को हमने अच्छे से भून कर निकाल लिया है। उसी कढ़ाई में हम दो चम्मच के करीब ऑयल डालेंगे, दो कटा हुआ हरा मिर्च डालेंगे और दो से तीन बड़े कटे हुए प्याज। सारे प्याज को हमने डाल दिया है ऑयल में और इसे हम भूनेंगे। हल्का ब्राउन होने तक इसे हमें भूनना है। तो इस स्टेज पर हम डालेंगे थोड़े से नमक ताकि प्याज अच्छे से गल जाए। तो प्याज को हमें अच्छी तरह से भून लिया है और इसमें डालेंगे हम टमाटर। दो बड़े टमाटर हमने अच्छे से कट कर लिया था धोकर, और इसे हम प्याज के साथ भून लेंगे।
यहाँ हमने एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है। अगर आपको लहसुन अदरक नहीं पसंद है तो आप नहीं भी डाल सकते हैं, बिना अदरक और लहसुन का भी इसे बना सकते हैं। तो इसमें हम मसाले भी ऐड करेंगे। एक बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच जीरा पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। इसे हमें मिलाते हुए मसाले को अच्छी तरह से भूनना है। पाँच से आठ मिनट हमें मसालों को मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भूनना है। इस स्टेज पर हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। ध्यान रखिएगा कि नमक हमने भिंडी और प्याज में भी डाला था, तो इस हिसाब से नमक को डालें। यहाँ हमने थोड़ा सा पानी ऐड किया है और इसे भून लेंगे। अगर मसाले सूखे लगते हो तभी पानी को ऐड करें, नहीं तो ऐसे भी भून सकते हैं। यहाँ हमने एक चम्मच गरम मसाला डाला है। दो बड़े चम्मच इसमें हम फ्रेश मलाई ऐड करेंगे और इसे भूनेंगे। मलाई को डालने के बाद इसे हमें लगातार चलाते हुए एक से दो मिनट मसालों को अच्छी तरह से भून लेना है। तो हमने मसाले को अच्छी तरह से भून लिया है। मसाले एकदम भून कर रेडी हैं। इसमें डालेंगे हम भुने हुए भिंडी और भिंडी डालने के बाद इसे हमें हल्के हाथों से इसे चलाना है ताकि भिंडी का बीज बाहर ना आए, ये अच्छे से भून भी जाए। तो इसे हमें एक मिनट हाई फ्लेम पर भूनना है हल्के हाथों से चलाते हुए। भिंडी को हमने अच्छे से मसालों में भून लिया है। इसमें डालेंगे हम कटे हुए हरे धनिए। सुपर टेस्टी भिंडी मसाला बिल्कुल ही तैयार है। तो चलिए इसे हम सर्व कर लेते हैं। सर्व करने के लिए हम एक प्लेट लेंगे, इसमें हम भिंडी मसाले को रखेंगे। आप इसे रोटी, चावल या किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। बेल आइकन को भी दबाएं। धन्यवाद।